Welcome dear students, आज की क्लास में हम बात करेंगे दूध के रासायनिक संगठन के बारे में, केमिकल कंपोजिशन ऑफ मिल्क। बहुत सारे प्रश्न बनने की संभावनाएं हैं, लेकिन प्रश्न इसमें जो समझने वाले कम हैं और रटने वाले ज़्यादा हैं। फिर भी आपको इसमें से जो डाटाज हैं वो बताएंगे कि कौन सा पदार्थ कितनी मात्रा में उपस्थित है। शुरू करेंगे बच्चा, क्लास को ध्यान से देखेंगे, कॉपी पेन लेकर के बैठेंगे, ठीक है बच्चा। शुरू करेंगे भाई, दूध में कौन-कौन से पदार्थ मिले हुए होते हैं, कौन-कौन से पदार्थ कितनी मात्रा में पाए जाते हैं। तो सबसे पहली बात है कि दूध क्या होता है भाई, एक तरल पदार्थ होता है। क्या होता है? तरल। तो तरलता जो होती है ना उसमें दूध में, वह किसके कारण है? पानी। तो सबसे महत्वपूर्ण अवयव जो है, जो सर्वाधिक मात्रा में दूध में पाया जाता है, उसका नाम क्या है? पानी है बच्चा। क्या है? पानी। अब प्रश्न क्या बनता है कि कितने परसेंट, पानी को याद करने की आवश्यकता नहीं है कि पानी मिला हुआ है दूध में, मिला हुआ होता ही है, यहां दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। लेकिन प्रश्न अगर पूछ लिया जाए कि दूध में पानी का प्रतिशत लगभग कितना होता है, तो आपको थोड़ा सा, थोड़ी सी मुश्किल होती है कि यार किस पे टिक लगाएं। इस पे टिक लगाएं 80 से 89 वाली पे, है ना। 80 से 89% तक भिन्न भिन्न जंतु जो होते हैं ना, उनके दूध में भिन्न भिन्न मात्रा में पानी उपस्थित होता है। उनकी मात्रा कितनी होती है? 80 से 89% तक, ठीक है। ये कॉमन परसेंटेज है। अब, अब आपको अलग से पूछ ले गाय माता के दूध में कितना परसेंट पानी पाया जाता है, तो डबल एट, ठीक है, 88 याद करेंगे। गाय जो है उसमें 88% के आसपास पानी उपस्थित होता है। बकरी के दूध में 87% के आसपास, भैंस में 82% के आसपास, भेड़ में 80.5% के आसपास, औरत के दूध, माँ के दूध में 87.43%, ठीक है, पानी पाया जाता है। ऊंटनी में भी लगभग 87.61% और गधी और घोड़ी, इनमें सबसे अधिक मात्रा में, इनके दूध में सबसे अधिक मात्रा में पानी पाया जाता है और उसकी मा-, मात्रा है लगभग 89.03% तो पाई जाती है गधी में, और घोड़ी के दूध में 0.4%, मतलब लगभग 89% है ना, दोनों में। गधी घोड़ी 89% है, ऊंटनी, औरत, बकरी, इनमें क्या है, लगभग समान मात्रा में 87% मिल्क, मिल्क में वाटर उपस्थित होता है। ध्यान रखने वाली बात है, बकरी का दूध माँ के दूध के समान होता है, अपन ये कह सकते हैं। बकरी के साथ साथ ऊंटनी का दूध भी पानी की मात्रा में माँ के दूध के समान है, लगभग 87% वाटर इसमें पाया जाता है। भैंस में कम पानी पाया जाता है, 82% है ना, और गाय में 88% पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, प्रोटीन, दूध में दूसरा महत्वपूर्ण अवयव जो है दूध का वह कौन सा है बच्चा? प्रोटीन। और प्रोटीन को आपको पता है बॉडी बिल्डिंग मटेरियल या सब्सटेंस, सब्सटेंसेस कहते हैं, बॉडी बिल्डिंग पदार्थ कहते हैं। दूध को क्या कहते हैं? बॉडी बनाने वाला पदार्थ, मसल्स बनाने वाला पदार्थ प्रोटीन को अपन कहते हैं। तो प्रोटीन जो होता है दूध में प्रोटीन की मात्रा ज्ञात करने की विधि कौन सी है? कई बार प्रश्न पूछ ले भाई प्रोटीन कितना है किसी दूध में, उसकी, उस विधि, जिस विधि के द्वारा अपन ज्ञात कर सकते हैं उसको कौन, कौन सी विधि कहते हैं? जेल्डोल विधि। कौन सी विधि है? जेल्डोल विधि के द्वारा अपन क्या ज्ञात कर सकते हैं? दूध में प्रोटीन की मात्रा ज्ञात कर सकते हैं। कौन सी विधि के द्वारा? जेल्डोल विधि के द्वारा, ध्यान में रखना भाई। और तीन मुख्य प्रोटीन पाए जाते हैं दूध में, कौन कौन से? एल्बुमिन, ग्लोबुलिन और केसीन। एल्बुमिन, ग्लोबुलिन और केसीन। एल्बुमिन जो होता है 4.7% के आसपास पाया जाता है एल्बुमिन। ग्लोबुलिन जो है वह 0.5 से 0.11 है ना, 0.5 से 0.11% ये कम मात्रा में पाया जाता है ग्लोबुलिन प्रोटीन। और सर्वाधिक मात्रा में दूध में जो प्रोटीन पाया जाता है उसका नाम क्या है? केसीन। ये इंपॉर्टेंट पर्सन यहां से है। दूध में केसीन की मात्रा सर, दूध में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला प्रोटीन कौन सा है? केसीन है। कौन सा है बच्चा? केसीन। ठीक है। प्रोटीन की मात्रा ज्ञात करने की विधि जेल्डोल विधि। तीन मुख्य प्रोटीन कौन कौन से हैं? एल्बुमिन, ग्लोबुलिन और केसीन। एल्बुमिन जो है वो 4.7%, ग्लोबुलिन जो है वो 0.5 से 0.11% और केसीन जो है वो लगभग 80% तक पाया जाता है प्रोटीन्स में। ठीक है। सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला प्रोटीन आपको मालूम पड़ ही गया, केसीन जो है वो दूध में पाए जाने वाला सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला प्रोटीन है केसीन। समझ गए। और नेक्स्ट प्रश्न क्या है? दूध का सफेद रंग किसके कारण होता है? भैया दूध का सफेद रंग भी केसीन के कारण होता है। ध्यान में रखना, याद रखना कि दूध होता है कैसा होता है? सफेद होता है। तो किसके कारण? किसके कारण? केसीन के कारण। किसके कारण? केसीन प्रोटीन के कारण। केसीन ऐसे देख लीजिए आप, केसीन लिख लो, केसीन ऐसे भी लिख सकते हैं। <coughs> जन-, जनरली घर में चर्चा होती रहती भाई दूध को केसीन है, दूध को केसीन है। घर में चर्चा होती रहती है ना भाई दूध को केसीन है, आज दूध ले आशो कि कौन ले आशो, दूध का तोक पड़ो है, केसीन है दूध को। इसको मतलब कहीं है दूध को दौड़ो रंग जो है वह किस, किसके कारण होता है? केसीन के कारण। दूध का सफेद रंग जो होता है किसके कारण होता है? केसीन के कारण। याद कर सकते हैं भैया, केसीन जो होता है वह दूध के सफेद रंग का कारण है और घर में लड़ाई का भी कारण है भाई केसीन, दूध को केसीन है, याद रखना भाई। पीला रंग, दूध का पीला रंग भी आ जाता है, तो पीला रंग जो होता है, जैसे गाय के दूध में जनरली दूध का रंग पीला होता है, वो पीला रंग किसके कारण होता है? केरोटीन।
किसके कारण होता है? कैरोटीन के कारण। दूध का पीला रंग कैरोटीन के कारण, दूध का सफेद रंग केसीन के कारण। याद रखना जरूरी है क्योंकि प्रश्न तो बनता है। कितनी मात्रा में केसीन पाया जाता है? दो से साढ़े तीन परसेंट। समझिए बात को, इसको दोनों में अंतर आप कहीं एट्टी परसेंट लगा दो, यहाँ एट्टी परसेंट और दो से साढ़े तीन परसेंट। प्रश्न वही है। प्रश्न क्या पूछ रहे हैं? दूध में केसीन की मात्रा कितनी है? दूध में केसीन की मात्रा कितनी है? आप कहोगे सर आपने केसीन एट्टी परसेंट लिख रखा है। एट्टी परसेंट यहां किसका मतलब है बच्चा? एट्टी परसेंट है जो प्रोटीन है टोटल, टोटल प्रोटीन का एट्टी परसेंट क्या पाया जाता है? केसीन। टोटल जो प्रोटीन पाए जाते हैं दूध में उसका अस्सी परसेंट केसीन पाया जाता है। लेकिन टोटल दूध का कितना परसेंट केसीन उपस्थित होता है कुल दूध में? दूध के हिसाब से अपन कैलकुलेट करेंगे कुल दूध का, तो दो से लेकर के साढ़े तीन परसेंट तक केसीन उपस्थित होता है। और इस केसीन के कारण ही दूध का जो है वो सफेद रंग का सीन अपने को दिखाई देता है। ठीक है, सफेद रंग का सीन होता है कौन? दूध। किसके कारण? केसीन के कारण। ठीक है, पीला रंग किसके कारण? कैरोटीन के कारण। कितनी मात्रा में? दो से साढ़े तीन परसेंट। अब पूछ ले भाई, सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन कौन से पशु के दूध में पाया जाता है? कौन से पशु के दूध में सर्वाधिक प्रोटीन पाया जाता है? तो आंसर क्या होगा? भेड़ का दूध। भेड़ का दूध जो है उसमें सर्वाधिक मात्रा में क्या पाया जाता है बच्चा? प्रोटीन पाया जाता है। सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन कितना परसेंट? 5.23 परसेंट। आप सिंपली अपनी देसी भाषा में याद कर सकते हैं सवा पांच परसेंट। ठीक है, पांच पॉइंट दो तीन, सवा पांच परसेंट लगभग। टिक पांच पॉइंट टू थ्री वाले ऑप्शन पे आप लगाएं। भेड़ में पाया जाता है, भेड़ के दूध में सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। भैंस में तीन पॉइंट छह परसेंट, गाय में साढ़े तीन परसेंट, बकरी में तीन पॉइंट पांच परसेंट, ऊँटनी में दो पॉइंट नाइन एट परसेंट, मतलब तीन से लगभग तीन परसेंट ऊँटनी में, और गधी के दूध में दो पॉइंट जीरो, लगभग दो परसेंट प्रोटीन पाया जाता है। मतलब भैंस के दूध में जो अपन जनरली यूज लेते हैं उसमें तीन पॉइंट छह परसेंट और गाय के दूध में साढ़े तीन परसेंट। सर्वाधिक मात्रा में भेड़ के दूध में प्रोटीन पाया जाता है और उसकी मात्रा कितनी है बच्चा? पांच पॉइंट दो तीन परसेंट। ठीक है, नेक्स्ट देखिए इंपॉर्टेंट पर्सन, वसा। देखो वसा जो होती है, सिंपल सी बात है, कई बार प्रश्न पूछ लेते हैं कि दूध का मूल्य निर्धारण दूध के कौन से अवयव के आधार पर किया जाता है।
दूध का मूल्य जो होता है ना, वो दूध के कौन-कौन से अवयव के आधार पर किया जाता है, तो सिर्फ अपने को जो मूल्य दिया जाता है वह सिर्फ वसा के आधार पर दिया जाता है। इस बात का तो वसा के आधार पर दूध का मूल्य निर्धारित किया जाता है। तो दूध में सर्वाधिक परिवर्तित होने वाला अवयव है, सबसे अधिक परिवर्तित होने वाला अवयव कौन सा है? वसा। दूध में दूध के मूल्य मूल्य का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? वसा की प्रतिशत मात्रा के आधार पर, है ना। वसा के प्रतिशत मात्रा, वसा कितना पर, वसा की मात्रा कितने प्रतिशत है उसके आधार पर अपन दूध के मूल्य का निर्धारण करते हैं। ठीक है, वसा गोलिकाओं का आकार कितना होता है? वो पॉइंट पाँच से दस पॉइंट चार माइक्रोन वसा गोलिकाओं का आकार होता है। ठीक है, और वसा के कौन-कौन से घटक है भाई? कितनी प्रकार की वसा पाई जाती है? वास्तविक वसा, स्वतंत्र वसा, फास्फोलिपिड्स, स्टीरोल। ये अभी आप ध्यान में रखें, यहाँ से जनरली प्रश्न नहीं बनता है, फिर भी आप ध्यान में रखेंगे कि वास्तविक वसा पाई जाती है, स्वतंत्र वसा पाई जाती है, फॉस्फोलिपिड्स पाई जाती है और स्टीरोल्स पाई जाती है। ये वसा के विभिन्न प्रकार हैं। ठीक है, इसके अलावा देखिए प्रश्न यहाँ से इस टॉपिक में से क्या बन सकता है, एक ग्राम वसा से कितनी ऊर्जा अपने को प्राप्त होती है? तो आप बताएंगे भाई 9.3 किलो कैलोरी। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। एक ग्राम दूध में जो वसा है उसमें एक ग्राम वसा से अपने को ऊर्जा कितनी मिलती है? 9.3 किलो कैलोरी। फिर वसा में घुलनशील विटामिन कौन-कौन से हैं? तो वसा में उपस्थित विटामिन ए, डी, ई, के, ध्यान में रखना ये वसा में उपस्थित हैं। दूध में इसके अलावा और विटामिन पाए जाते हैं, कौन कौन से? बी व सी विटामिन भी पाया जाता है। सिर्फ वसा में विट-, उपस्थित विटामिन कौन कौन से हैं? ए, डी, ई, के। ठीक है, वसा में उपस्थित आवश्यक एमिनो अम्ल, यह है सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कौन सा एमिनो अम्ल वसा में उपस्थित होता है? आवश्यक एमिनो अम्ल का क्या नाम है? तो that is linoleic अम्ल। ये खास बात है। अब आपको मालूम होना चाहिए कि दो प्रकार के एमिनो अम्ल अपनी बॉडी के लिए आवश्यक होते हैं। एक को, एक को तो कहते हैं अपन अनिवार्य या आवश्यक एमिनो अम्ल, दूसरे हैं अनिवार्य। एक तो, तो आवश्यक एमिनो अम्ल में कौन सा है भाई? लिनोइक अम्ल जो होता है वह क्या है, किसमें उपस्थित होता है? वसा में। ये सुपर इंपॉर्टेंट पर्सन है। ऐसा एमिनो अम्ल, ऐसा अनिवार्य एमिनो अम्ल जो हमें वसा के द्वारा प्राप्त होता है उसका नाम है लिनोइक अम्ल। ठीक है बच्चा, नेक्स्ट और देखेंगे वसा में पाए जाने वाले सर्वाधिक अम्ल। इसके अलावा कौन से अम्ल पाए जाते हैं वसा में? ओलिक अम्ल पाया जाता है और पामेटिक अम्ल पाया जाता है। परसेंटेज ध्यान में रख लेना। ओलिक अम्ल जो होता है वो 33% के आसपास पाया जाता है और पामेटिक अम्ल जो होता है लगभग 25% पाया जाता है। और संभावनाएं हैं कि संतृप्त वसा कितनी पाई जाती है, असंतृप्त वसा कितनी पाई जाती है। तो जो भी अपन वसा ग्रहण करते हैं यानी कि घी जो अपन काम में लेते हैं उसमें असंतृप्त वसा जो होती है ना उसकी मात्रा कम होती है, 43% पाई जाती है। और संतृप्त वसा सेचुरेटेड फैट्स जो होते हैं ना वो 57% पाई जाती है। इसलिए कहते हैं कि जो वसा या घी जो होता है ना वसा, वह स्वास्थ्य के लिए क्या होता है? हानिकारक होता है। क्योंकि क्यों भाई? क्योंकि इनमें संतृप्त वसीय अम्ल की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है 57 परसेंट। और अपने लिए लाभदायक कौन से होते हैं? असंतृप्त वसीय अम्ल, ये अपने शरीर के लिए ज़्यादा लाभदायक होते हैं। किसकी तुलना में? संतृप्त वसीय अम्लों की तुलना में। संतृप्त वसीय अम्ल 57 परसेंट है और असंतृप्त वसीय अम्ल जो होते हैं वो कितनी मात्रा में? 43 परसेंट पाए जाते हैं। अब देखिए वसा का प्रतिशत भिन्न भिन्न जंतुओं के दूध में कितना घी पाया जाता है, कितनी वसा पाई जाती है, उसकी चर्चा करेंगे। कॉलम बना करके आप लोगों से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। कॉलम ए जंतु का नाम और कॉलम बी उसमें उपस्थित वसा का प्रतिशत, ठीक है, उसको आपको तुलना करवाई जा सकती है और वैसे भी इंडिविजुअली भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। तो देखिए इसको अपन तुलना करते हैं, भैंस के दूध में कितनी प्रतिशत वसा पाई जाती है। तो भैंस के दूध में पाई जाती है बच्चा सात से आठ परसेंट वसा पाई जाती है। भैंस के दूध में कितनी परसेंट वसा पाई जाती है? सात से आठ परसेंट। गाय के दूध में भाई चार पॉइंट एक से चार पॉइंट आठ परसेंट, चार पॉइंट एक से चार पॉइंट आठ परसेंट। भेड़ के दूध में देखो सबसे ज्यादा वसा के लगभग सात पॉइंट आठ से सात पॉइंट नौ, लगभग आठ परसेंट के आसपास इसमें सात से आठ परसेंट ही किसमें पाई जा रही है बच्चा? भेड़ में। ऊँटनी के दूध में 5.3 से 5.4 परसेंट वसा पाई जाती है। ऊँटनी के दूध में 5.3 से 5.4 परसेंट वसा। और मानव जो होता है उसमें 3.75, मानव का मतलब औरत जो होती है या माँ के दूध में कितना प्रतिशत, कितने प्रतिशत वसा पाई जाती है, तो 3.75 परसेंट वसा पाई जाती है। ध्यान में रखना, 3.75 परसेंट मानव या औरत के दूध में 3.75 परसेंट वसा पाई जाती है। ऊँटनी के दूध में 5.3 से 5.4 परसेंट वसा पाई जाती है। भेड़ के दूध में 7.8 से 7.9 परसेंट वसा पाई जाती है। गाय के दूध में 4.1 से 4.8 परसेंट वसा पाई जाती है और भैंस के दूध में सात सात से आठ परसेंट तक वसा उपस्थित होती है। बकरी का दूध जो होता है उसमें लगभग 4.25 परसेंट वसा पाई जाती है। इसलिए बच्चों को क्या करते हैं, लगभग बकरी का दूध जो है डॉक्टर बताता है कि छोटे बच्चे जो होते हैं उनको बकरी का दूध पिलाया जाए, क्योंकि बकरी का दूध और माँ का दूध लगभग संगठन में क्या होता है, लगभग एक समान होता है। देखो सवा चार परसेंट बकरी के दूध में वसा है और मानव जो माँ के दूध में वसा कितनी है, पौने चार परसेंट, ठीक है, आधा परसेंट का लगभग डिफरेंस है, ठीक है। तो थोड़ा सा उसमें भी पानी मिला करके बच्चों को पिलाते हैं इसलिए। अब है लैक्टोज या दुग्धम। देखो शर्करा, कार्बोहाइड्रेट, दूध में जो कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, जो शर्करा पाई जाती है उसका क्या नाम है, लैक्टोज। प्रश्न पूछ लेते हैं, दूध जो होता है थोड़ा मीठा होता है, ठीक है, किसके कारण कौन सी शर्करा पाई जाती है, तो दूध में लैक्टोज शर्करा पाई जाती है। और लैक्टोज शर्करा का जो हिंदी में नाम है क्या है, दुग्धम शर्करा भी कहते हैं इसको बच्चा। क्या कहते हैं, दुग्धम शर्करा। किसको कहते हैं, लैक्टोज शर्करा। क्या कहलाती है, दुग्धम शर्करा कहलाती है। लैक्टोज किस प्रकार की शर्करा है, यह भी प्रश्न बनता है भाई। लैक्टोज जो होती है वो किस प्रकार की शर्करा है, तो आप आंसर बताएंगे भाई डाइसेकेराइड है। डाइसेकेराइड, डाइसेकेराइड का मतलब होता है इसमें दो प्रकार की शर्कराएं मिलकर के क्या बनाती है, इसको, इसका निर्माण करती है, एक अणु का निर्माण करती हैं। ठीक है, कौन कौन से, एक ग्लूकोज, ग्लूकोज का अणु और दूसरा होता है गैलेक्टोज। ग्लूकोज और गैलेक्टोज ये जब दोनों बनाते मिल, मिलते हैं तो क्या बनता है, लैक्टोज बनता है। लैक्टोज का फॉर्मेशन किन किन शर्कराओं के द्वारा होता है, ग्लूकोज के द्वारा और गैलेक्टोज के द्वारा। ठीक है, इसलिए इसको अपन क्या कहते हैं, डाइसेकेराइड कहते हैं। याद रखना बच्चा। नेक्स्ट महत्वपूर्ण प्रश्न क्या है, शाहीवाल नस्ल के दूध में कितना प्रतिशत दुग्धम या लैक्टोज शर्करा पाई जाती है। शाहीवाल नस्ल किसकी है भाई, गाय की नस्ल है साहीवाल। और गाय की साहीवाल की नस्ल में कितना परसेंट शुगर पाया जाता है, लैक्टोज शर्करा, दुग्धम शुगर। दुग्धम का मतलब है लैक्टोज शर्करा पाई जाती है। लैक्टोज शर्करा कितना परसेंट, पांच परसेंट लैक्टोज शर्करा पाई जाती है। नेक्स्ट और देखिए, गाय, भैंस, भेड़ और स्त्री, इसमें आपको लैक्टोज शर्करा की तुलना करनी है। तो गाय में कितना परसेंट पाया जाता है, छह पॉइंट अट्ठानवे परसेंट, भैंस में चार पॉइंट आठ परसेंट, भेड़ में पाँच पॉइंट अड़तालीस परसेंट और स्त्री में कितना, चार पॉइंट नब्बे परसेंट। ऐसा याद, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, दूध में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन कौन से हैं, कैल्शियम व फास्फोरस। दूध में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाले तत्व कौन से हैं, कैल्शियम व फास्फोरस है। दूध में खनिज लवणों का प्रतिशत कितना होता है, खनिज लवण कितना परसेंट पाए जाते हैं, पॉइंट सात से पॉइंट नौ, यानी कि एक परसेंट से भी कम खनिज लवण पाए जाते हैं, ध्यान में रखना भाई। दूध में खनिज जो होते हैं एक परसेंट से भी कम मात्रा में पाए जाते हैं। दूध में पाए जाने वाले विटामिन, विटामिन कौन कौन से पाए जाते हैं भाई, ए डी ई के, ये तो पाए जाते हैं। इसके अलावा बी व सी, बी विटामिन भी पाया जाता है और सी विटामिन भी पाया जाता है। विटामिन सी जो होता है सर्वाधिक किस जंतु के दूध में पाया जाता है, ये बढ़िया प्रश्न है। विटामिन सी जो होता है कौन से जंतु के दूध में विटामिन सी पाया जाता है सब सबसे अधिक मात्रा में, तो आप बताएंगे बच्चा भेड़ के दूध में। किसके, भेड़ के दूध में सर्वाधिक मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे। नेक्स्ट, एस एन एफ वसा रहित ठोस पदार्थ जो होते हैं उनका पेमेंट जो होता है वो गवर्नमेंट अपने को नहीं देती है। क्या होता है, वसा रहित कुछ पदार्थ और अपने दूध में उपस्थित होते हैं जिसको कहते हैं अपन वसा रहित ठोस पदार्थ। इनकी मात्रा होती है सात से बारह परसेंट। इनकी मात्रा कितनी होती है, सात से बारह परसेंट होती है। बहुत बार प्रश्न पूछ लेते हैं भैया एस एन एफ जो होता है दूध में कितना परसेंट, कितने प्रतिशत एस एन एफ उपस्थित होते हैं, तो सात से बारह परसेंट। सर्वाधिक एस एन एफ जो होता है वसा रहित ठोस पदार्थ कौन से जंतु के दूध में पाए जाते हैं, तो प्रश्न बढ़ जाएगा बच्चा भेड़ के दूध में कितना परसेंट, नौ परसेंट।
नौ परसेंट एस एन एफ पाए जाते हैं, वसा रहित ठोस पदार्थ पाए जाते हैं। स्प्रेटा दूध, स्प्रेटा दूध जो होता है उसमें कितना परसेंट एस एन एफ पाया जाता है? तो आप बताएंगे आठ पॉइंट सात परसेंट। कितना परसेंट? आठ पॉइंट सात परसेंट। स्प्रेटा दूध कौन सा होता है? स्प्रेटा, ये राजस्थानी नाम है स्प्रेटा एक तरह से, और ये है किससे बना है? सेपरेट से बना है, सेपरेट। अगर दूध में से क्रीम को पृथक कर दें, उसके बाद में जो दूध बचा रहे उसको क्या कहते हैं? स्प्रेटा दूध कहते हैं। क्या कहते हैं? स्प्रेटा दूध। और स्प्रेटा दूध में कितना परसेंट एस एन एफ पाया जाता है? आठ पॉइंट सात परसेंट। टोन्ड दूध में कितना परसेंट? साढ़े आठ परसेंट। डबल टोन्ड में नौ परसेंट। देखिए जो सर्वाधिक एस एन एफ पाए जाते हैं भेड़ के दूध में कितने परसेंट? नौ परसेंट। फिर स्प्रेटा दूध जो है उसमें आठ पॉइंट सात परसेंट, टोन्ड दूध जो होता है उसमें आठ पॉइंट पाँच परसेंट और डबल टोन्ड दूध जो होता है उसमें नौ परसेंट क्या पाए जाते हैं बच्चा? एस एन एफ पाए जाते हैं। ध्यान में रखना, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है, पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। Thank you.